हेलो फ्रेंड्स, अगर आप Bsc microbiology से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहते हो, आपको कुछ भी जानना है उससे रिलेटेड कि उसके एडमिशन के बारे में या फिर कॉलेजेस के बारे में या फिर उसके बाद आपकी क्या क्या जॉब्स मिल सकती हैं, आपकी सैलरी क्या हो सकती है, आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दे दूंगा और इस वीडियो के एंड होते होते सारी इन्फॉर्मेशन आपको पता लग जाएगी। तो वीडियो को एंड तक देखना। तो इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, इस वीडियो में हम जानेंगे Bsc microbiology क्या होती है उसके बारे में, उसके एडमिशन्स के बारे में, कि आप Bsc microbiology course में एडमिशन कैसे ले सकते हैं, उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, फिर उसके कॉलेजेस के बारे में जानेंगे, उसकी जो फ़ीस रहने वाली है वो क्या रहने वाली है उसके बारे में भी जानेंगे। इसके बाद आपको जो जॉब्स इसमें मिलेंगी Bsc microbiology के बाद वो उसके बारे में भी जानेंगे और उनकी सैलरी क्या रहने वाली है वो भी जानेंगे। तो इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहना। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Bsc microbiology की ओवरव्यू के बारे में कि आखिर ये चीज़ होती क्या है, मतलब कौन सा कोर्स है, आखिर है क्या ये। तो Bsc microbiology एक तीन साल का अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है, जो मतलब आप ट्वेल्थ के बाद जो तीन साल की आप डिग्री लेते हो अंडर ग्रेजुएट, उसको अंडर ग्रेजुएट कहते हैं, तो तीन साल के बाद डिग्री लेते हो ट्वेल्थ के बाद। इसमें होता क्या है, तो एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है जैसे कि मैंने बताया, जिसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो हमारे माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं ना, जिनको हम मतलब नेकेड आई नहीं देख सकते, जैसे कि बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई और भी जो पैरासाइट होते हैं बहुत सारे टाइप के, उनके बारे में हम स्टडी करते हैं, है ना। ये माइक्रोबायोलॉजी एक बायोलॉजी की ब्रांच है जो उनको जो माइक्रो जो भी है ना माइक्रोब्स, उनको आइडेंटिफाई करते हैं, क्लासीफाई करते हैं और उन पर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट भी करते हैं और उनका इफेक्ट देखते हैं ह्यूमंस पे और बाकी लिविंग बींग्स पे। मतलब आप मैं बताऊँ तो आपको इसमें आपको माइक्रोब्स जो है ना उनकी स्टडी करनी है, आप कुछ भी स्टडी कर सकते हैं माइक्रोब्स के बारे में, उनकी मतलब उनसे क्या क्या आपको लाइक डिजीज़ होते हैं, आपको कंप्लीट इसमें माइक्रोबायो जितने ही माइक्रोब्स हैं उनके बारे में आपको नॉलेज दी जाती है। तो अब बात हम करते हैं कि Bsc microbiology के एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है, मतलब क्या चाहिए कि आप माइक्रोबायोलॉजी कर सकें और एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट बन सकें। तो बीएससी के लिए आपको एक नॉर्मल सी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये होता है कि आपकी ट्वेल्थ कंप्लीट होनी चाहिए या फिर उसके इक्विवेलेंट आपने कोई पढ़ाई कर रखी हो with physics, chemistry and biology और कोई एक लैंग्वेज के साथ। तो ये होता है Bsc microbiology का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब हम बात करते हैं Bsc microbiology के कॉलेजेस के बारे में कि आखिर कौन कौन से कॉलेजेस ये वाले कोर्स ऑफर करते हैं। तो कॉलेजेस की बात करें तो पहला कॉलेज है वो है दिल्ली यूनिवर्सिटी। तो ये कॉलेज नहीं है, ये एक यूनिवर्सिटी है। इसके अंदर बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो आपको Bsc microbiology ऑफर करेंगे। इसके अलावा है हमारा सेंट जोसेफ यूनिवर्सिटी, फिर मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज और फोर्थ पर है हमारा लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी। इसके अलावा बहुत सारे और भी कॉलेजेस हैं जो आपको Bsc microbiology ऑफर करते हैं। अगर आपको जानना है कि और भी जितने भी कॉलेज हैं सबके बारे में कुछ मैं बताऊं तो आप मुझे कमेंट में बता देना।
तो अब हम बात कर लेते हैं Bsc microbiology के एंट्रेंस एग्जाम के बारे में कि आपको अगर ये Bsc microbiology करनी है तो इसके लिए कौन सा एग्जाम को क्वालिफाई करना पड़ेगा या फिर आप कैसे एडमिशन लोगे। तो इसके लिए आपको ट्वेल्थ के बाद, आपकी जब ट्वेल्थ कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद आपको सी यू ई टी का एग्जाम देना होगा, because आज के टाइम पे सी यू ई टी ही मैक्सिमम जो कॉलेजेस हैं उसी के थ्रू एडमिशन लेते हैं। तो आपको सी यू ई टी में अपीयर होना होगा, उसका एग्ज़ाम देना होगा, उसके बाद आप भी माइक्रोबायोलॉजी कर सकते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं Bsc microbiology के फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में कि आपकी फ़ीस Bsc microbiology में क्या रहने वाली है। तो आपकी जो Bsc microbiology की फ़ीस है वो गवर्नमेंट कॉलेजेस में वेरी करती है कुछ एट थाउजेंड से लेकर सिक्सटी थाउजेंड पर ईयर तक। ये ज़्यादा भी हो सकती है इन फ्यूचर। और प्राइवेट कॉलेजेस की बात करें तो इसकी फ़ीस कुछ आपकी वेरी करती है फिफ्टी थाउजेंड से लेकर one lakh seventy thousand per year तक, जो कि आपकी वेरी कर सकती है। और अगर आप कुछ फाइनेंशियली थोड़े से कम बैकग्राउंड से आते हैं तो आपको क्या पता स्कॉलरशिप भी मिल जाए। वो कॉलेज के ही अकॉर्डिंग होता है कि कौन सा कॉलेज आपको स्कॉलरशिप ऑफर कर रहा है। तो आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो आप एक देख लीजिएगा कि कौन सा कॉलेज आपको स्कॉलरशिप ऑफर कर रहा है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि Bsc microbiology में आप आगे क्या career कर सकते हैं, मतलब आप हायर एजुकेशन में कहाँ जा सकते हैं। तो आप Bsc microbiology के बाद आप एम एस सी कर सकते हैं उसी माइक्रोबायोलॉजी में, या फिर अगर आपको एम बी ए करनी है, बिजनेस में जाना है तो आप एम बी ए भी कर सकते हैं। तो माइक्रोबायोलॉजी के अगर जॉब्स की हम बात करें अब, तो Bsc microbiology में आपको बहुत सारी जॉब्स मिल जाएंगी, जैसे कि रिसर्च एनालिस्ट बन सकते हैं, या फिर आप एक लैब टेक्नीशियन बन सकते हैं, या फिर आप माइक्रोबायोलॉजिस्ट बन सकते हैं, या फिर आप एक मेडिकल कोडर बन सकते हैं, या फिर आप जो वेरियस गवर्नमेंट एग्जाम जो करवाती है कंडक्ट ग्रेजुएट्स के लिए, आप उसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं बात करूँ Bsc microbiology की सैलरी के बारे में, तो सैलरी आपकी इसमें वेरी करेगी। तो अगर आप अपने जो स्टडी करिए उससे रिलेटेड अगर कोई जॉब करते हो तो आपकी जो कुछ इनिशियल सैलरी जो ऑफर आपका रहने वाला है वो कुछ टू पॉइंट फाइव लाख से सिक्स लाख पर एनम तक रहेगा, और एवरेज ये three point five six five lakh है। ये एक डेटा के अकॉर्डिंग है, और इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि आपको इतना ही मिलेगा, आपको इससे कम भी मिलेगा, बस आपको ज़्यादा ही मिल सकता है। वो सब आपकी नॉलेज और स्किल्स पे डिपेंड करता है कि आपने कितनी अच्छी नॉलेज है इसके ऊपर। तो ये आपकी इससे भी ज़्यादा हो सकती है, बहुत ज़्यादा डबल ट्रिपल भी हो सकती है, और इसकी आधी या वन फोर्थ भी हो सकती है अकॉर्डिंग टू your knowledge. तो यही है कि सैलरी में इंक्रीज विद एक्सपीरियंस, जैसे जैसे काम करेंगे तो आपकी सैलरी इसमें बढ़ती भी रहेगी और बहुत ही अच्छा फील्ड है। तो इस वीडियो में Bsc microbiology से रिलेटेड मैंने आपके सारे जितने भी डाउट्स कवर करने की कोशिश करी है कर दिए हैं। अगर फिर भी कोई डाउट रह गया है तो please let me know in the comment section.